सरोका आज मनाई जा रही वालमी की जैनती कारिक्रम में नगर विकास मंत्री एक शर्मा रहे मौजूद। मुलायम सिंग का हाल जानने में दान तास्पताल पहुचे आप सांसा संजय सिंग। राम रहीम को मिलेगी पैरोल सिर्सा और राजस्थान के डेरे में तैयारियां हो शुरू। नमस्कार मैं हूं मयूरी सिर्वास्तव आप देख रहे हैं प्राइम टीवी वक्त हो गया हुत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों का। प्रदेश की राजधानी लखनव में आज वालमी की जैनती के दिन नगर विकास बिभाग द्वारा आयूजित कारिकरम सफाई मित्र सुरक्षा और सम्मान का आयूजन किया गया जिसमें नगर विकास मंत्री एक शर्मा मुखतिती के रूप में उपस्थित रहे इस दोरान नगर विकास मंत्री एक शर्मा ने सफाई मित्रों को शॉल और सेफटी किट दे कर सम्मानित किया इस कार्टरम के शुरुआत में नगर विकास मंत्री ने आदी कवी महारिशी वालमिकी को माल्यार पढ़ कर उन्हें नमन किया और इनके उन्होंने समस्त सफाई मित्रों को भी संबोधित किया के समयकाल का है कनाड़ा के राजदूद अभी एक महिना पहले आए था आज महरसी बालमीकी जी के पावन जन जैनती के और सर पर हम लों ने नगर विकास विभाग ने ये सोचा कि अपने प्रदेश के सभी नगर निकायों के सभी सफाई कर्मचारी मित्रों को जिने सफाई मि हम कहते हैं उन सब को इकठा करके वो जो भूल गए हैं या हम भूल गए हैं कि वो भी नगर विकास विभाग के भाग हैं या अभिन भाग हैं यूं कह लीजिए ये बात हमें भी अस्मरण रहनी चाहिए उनको भी अस्मरण रहनी चाहिए कि वो नगर विकास जैसे एक बड कि उनके कामकाज से लगे हुए कुछ सुवक्षा की समान होते हैं वो उन्हें देने के लिए और जो उनका सम्मान है समाज में हमारे मन में हमारे दिल में जो उनका सम्मान होना चाहिए वो उनको प्रतिस्थापित करने के लिए हमने ये कारकम आज सफाई मित्र सुवक्षा ए के पावन अवसर पे हम लोगों ने सोचा कि उनको नमन करते हुए उनको अपने सद्धा सुमन चड़ाते हुए नगर विकास विभाग के एक महत्वपूर कड़ी जो सबसे महत्वपूर कड़ी हमारे सफाई कर्मी मित्र हैं उनके सम्मान का और उनकी सुरक्षा की बात को आग нашем साथ आज यहां नखनू में निदिशाले में आप देख रहे हैं हजावन लोहों की संख्या है और अन्य निकायों में लगबख साड़े पांससो अस्तालों पे हमारे निकायों के कर्मचारी और अधिकारी और प्रता जिकारी सभी बैठे हुए हैं हमारे नगर निगमों के महापोब बैठे हुए हैं उनके साथ सभी अधिकारी और वहाँ काम करने वाले सभी सफाई कर्मी बैठे हुए हैं ऐसे लगबख 27,000 लोगों की संख्या के साथ आज का ये सफाई मित्र, शुरक्षा और सम्मान दिवस मनाया गया है बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक काशी राम किया सोलवी पुर्णितिति के अफसर पर राजधानी लखनव में सैकडों की तादाद में बसपा कारकरताओं ने काशी राम के योगदान को नमन किया आपको बता दें कि बस्पा अपने संस्थापक काशीराम की पूर्णितिथी को हर साल दिवस के रूप में मनाती है साथी प्राइम टीवी ने अलग-अलग जिलों में आए बीएसपी के कारकरताओं से बात की और अगामी लोग सभाचुनाओ को लेकर काशीराम के योगदान के बारे में भी जाना देखिए हमारी एक खास रिपोर्ट बस्पा के संस्थापक कासी राम जी की आज सोल भी पुनितिती है और भाउजन समाजवादी समाजपाटी से परिनर्वाण दिवस के रूप में मनाती है हमारे साथ कुछ बस्पा के कारकरता है जो अलग अलग नगरों से आए अलग जीलों से बाट करते क्या शुब नाम है भी आपका मेरा नाम संजीस सिंग स्वापूर पारसत कानपूर नगर आज हम लोग कानपूर नगर के सभी बावजयन समाज पार्टी के कारकरतागर मारातपूर विदान सभा से आई हुए हमारे वरिष्ट बावजयन समाज पार्टी के कारकरता स्री बावुराम पुरील साब जी पपू गौतम जी और हमारे किसुनपूर से बावुराम पुरील हाने का मकसद क्या है हम लोग वाम dat यहां पर कानपूर से चल dau Aur Deut कर करता लोग आई हूए है हमोग यहां पर संक्व लेना है मानिया बहुए जी को 24 में पुर्दान मंत्री के रूप में हम लोग देखना चाहते हैं तनमयता के साथ में हर जनपत में हमारे कार कट लिए हुआ है और जो आगामी हम लोगों का नगर निगम चुनाओं लगा है इस पर हम लोग सबी सीटों में चुनाओं लड़ रहे हैं मानिया बहन जी की नुटत में और हम लोग अपना नगर निगम में परचे बढ़ाएंगे और महापौर भी हमारे वहुजन सभाज़ पार्टी में नगर निगम करेंगे और और 24 लोग संकल्व लेंगें मानिया को दानमंत्री के रूप में यहां पर हम लोग संखल लेकर ढग डिता है लेकिन पूरे भारत वर्से में जो है लगबग डेड़ करोर वोट बहुजन समाज पार्टी को मिला है और बहुजन समाज पार्टी ये मानेवर कासी राम साब डाक्टर बावा साब भी आर अंबेतकर जी का मिशन है इसमें एक ही नाम से हमारी नेता मानिया बैनकुमारी मायावती ज में हाथ ही चुनाव चिन में पूरे जो है भारत वर्स में इतना बोट इतना ज्यादा बोट मिला और भाविस्थ में यहां हिंदुस्तान में केवल दो विचार धाराय रहेंगी एक तरफ जातिवाद सामंतवाद पूंजीवाद मनवाद ब्रामणवाद और दूसरी तरफ है हम लोग मिसनली लोग जो गहर बराबरी की लडाई लड़ रहे हैं है टाइम चाहिज इतना लगे है लेकिन अब वो समय ज्यादा ज्यादा दूर नहीं है जो इस देश की प्रधान मंतरी बैनकुमारी मायवती जी बनेंगी और कोई दूसरा नहीं बनेंगी किस सरा से देखते हैं दोजार चौबिस में हम लोग यह सोच रहा है कि कानपूर कम से कम हम लोग जिस जनपत से कारगरता लोग आए हैं कानपूर जनपत के कारगरता है हम सब चाहते हैं कि कानपूर जनपत में अकबर पूर लोग सभा जो सीड हमारी 44 अकबर लोग सभा उस में कुस्वाह समाज से तालूक रखने वाले संजीत कुस्वाह जी को टिकट दिया जाए वो उनके पास कम से कम पांच लाग वोट बैंक है वही हमारी बहुजन समाज पार्टी के एकलाओते ऐसे कंडिडेट हैं अगबर पुर लोग सभा में जो सांसदी जीत सकते हैं और हमारी पार्टी का पर्चम कानपुर जन्पद में लह रहा सकते हैं अभी के लिए हम लोग इस कारकरम में आए आधनली पारसद जी का बहुत बड़ा योगदान था कि हम सेकड़ों और जारुक ताजाद में इन्होंने काडर के कारकरताओं को खड़ा किया है कानपुर जन्पद में संजीत कुसवाजी ने पूर में पारसद रहे हैं और बहुजन समाज पार्टी के बहुत अच्छे लिए लिए लखनों में आने का कोई मकसद होगा कुछ सोचा होगा आप लोगों ने क्योंकि 24 के चुनाओं भी आ रहे हैं इसके बाद भी चुनाओं है आम चुनाओं है अभी नगर निकाय चुनाओं भी आ रहा है तो क्या मकसद लेकर आए हैं लखनों में और मिसन को किस तरह से आगे बढ़ाएं कि कहीं ने गई हमारी पार्टी सा सुरक्षित रखने का काम करता रहा है हमारे जितने भी और समाज से उन्हें भी गर्टार नियुक्स तो हर समाज से चलती है हार समाज बिल्कुल जोड़ रहा है आज कहीं न कहीं भाजपा में बहुत सी समाज चले गए उनमें से हमें ये देखना पड़ेगा कौन सा समाज किसी पर्टिकुलर पार्टी से नहीं जुड़ा हुआ है उसमें आप देखिए कुस्वा समाज एक मौरसाक सहनी एक ऐसा समाज पार्टी का सबसे पुराना जब से पार्टी खड़ी हुई तब से इन्होंने पार्टी को खड़ा करने का काम किया वो ते कुस्वासाक सहनी समाज है इसे बहुत बहुत अच्छी बात है यहां कुछ बुजर्ग विए उनसे भी बात कर लेते हैं चचाचा किस तरह से 24 का मे तिके मैं नगर संगठन मंत्री हूं बात यह है जैसे बात आ गई कि एक सीट निकली एक सीट बहुत कुछ है भोज चुकी एक सीट बहुत हो गई अकेला चलना भाड़ नहीं फोड़ सकता यह अकेला व्यक्ति इतिहास इरच सकता तिक बहन जी ने जो करकी दिखा दिया किसी म इतना भॉकाल खड़ा कर दिया इतना सब छोटे बढ़ों को जोड़ के चला है आज इतिहास रचा है तो कास्य मानिवर काशी राम ने रचा है यह मानिवर काशी राम का अशिरवाद बहन जी के साथ होगा है चली बहुत बहुत अच्छी बात है एक बार है अपने क्यामरा पर दिखाँगा की थोड़ा सा यहां का मैजारा दिखा दें किस तरह से यहां पर आप देख सकते हैं कासी राम यह इसमारक स्थल यहां पर सु पुनिति थी है और इसको बस्पा जो है परिनिर्मार दिवस के रूप में बनाती है और इनके जो कार करता है उनका लगतार यह दावा है कि 2024 में बहन जी प्रधान मंत्री पत की दावेदार हैं और कहीं न कई जो आम चुना होंगे वैदान सभा के उसमें भी बस्पा अपन अलग रूप दिखाई और बहुमत लेकर आज़ी चैमेराव नीरस के साथ सागलतापा प्राइम टीवी लखनाओ खबर लखनाओ से है जहां बारा रभी उल अवल के मौके पर प्रगति शील समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता इकलाख ने सभी को त्योहार की बधाई दी और सपा संरक्षक मुलाइम सिग्यादों के स्वास्त बहतर करने को लेकर दुआएं भी की उन्होंने कहा कि नेत देश वा प्रदेश वासियों को ईद मिलादुन नभी की धेरो सुपकामनाय बधाई वा मुबारकबाद इद मिलादुन नभी एक ऐसा त्युवार है जिसमें खुदा हम सब की दुआउं को कुबूल करता है जब हम सब दुआ के लिए हाथ उठाएं तो अपने देश के च परिस्ता हम सब के बीच में भेजा है अधिने मुलायम सिंगादो साथ के लिए भी दुआ करें उनकी स्वास ठीक नहीं है वो जल से जल सुस्त हो जाए हम सब के बीच में रहें यह मैं आपसे गुजारिस करना चाहता हूँ खबर लखनाउ से है जहां 12 रवी उल अवल को लेकर मौलाना खालिद रशीद फरंगी ने शहर में निकलने वाले जलूस को लेकर एडवाईजरी जारी की उन्होंने सभी से अपील करते हुए कहा कि जलूस निकालते समय कोई गलत नारे बाजी रोट पर भीड़ी कठा नही करने की जानकारी दी साथ ही कहा कि यद जलूस के वक्त नामाज अदाईगी का समय हो तो भी रोट पर नामाज ना करें मखज़ित में ही जाकर नामाज अदाईगी के निर्देश भी जारी किये गए जलूस के मबारक मौक्ते पर हमारे इस शहर लखनों में ये तारिखी जलूस में के सहाबा निकल आए जिसमें की लाकों की चादाद में लोग शामिल हो रहे हैं और ये जलूस हमीना बात बात से चलके मौनी गंज और रकाद कर नादान महल को अदोते हुए नफास के मौड करके और इड़ काई बाग में जा करके एक जलूस में तब्दीन होगा और इस जलूस में लोग तमाम अंजुमनें बड़ी चादाद में अपने अंजुमनों के बेंगर लिया हुए है राइबरिली में जसने ईद मिलादुनवी के पर पर जलूस निकाला गया गैर मुसलिम लोगों ने भी स्वागत किया आपको बता दें कि ख्वाजा गरीब नवाज की नगरी अजमेर में आज पैगंबर हजरत महम्मद की पैदाइस के जन्म को लेकर मुसलिम समुदाएं न धूमधाम से मनाया जिसमें ईद मिलादुनवी के पर पर शहर में जगा जगा जलूस निकाला गया खास बात ये है कि गैर मुसलिम लोगों ने भी जलूस का स्वागत किया खबर राइबरेली से है जहां भारी बारी से बिजली के तार सही करने गए पिता और पुत्र करन की चपेट में आकर गंभीर रूप से जुलस गए तो वहीं ग्रामिडों की मदद से दोनों को पास के ही सामुदाइक स्वासकिंद्र में इलाज के लिए भरती कराए गया है जहां डॉक्टरों की टीम ने दोनों को मृत घोशित कर दिया है सूचना पर पहुची पुलिस ने शवों को अपने कबजे में लेकर पोस्माटम के लिए भेज दिया है खबर गोरकपुर से है जहां बजरंगी सिंग इंटरमीडियाट कॉलेज में 102 यूपी बटालियन एंसीसी गोरकपुर के नेटरूत में आठ डिफसी सयुक्त वार्शिक प्रसिक्षड का आयोजन किया गया जिसमें करीब 600 केडरस और फाइरिंग रेंज के अलफा चारजी डेल्टा ग्रूप के केडल को फाइरिंग करने का प्रसिक्षड दिया गया करनल अखिलेश मिस्रा ने बताए कि जिले के 15 विद्यालों के केडल टल से सेन सेन से हथियार उसके स्वास के विशे में संपूर जानकारी दी गई इस मौके पर करनल एसोसेट एंसीसी अधिकारी समेट कई आला अधिकारी मौजूद रहे 102 एंसीसी प्रदान की है इस कंबाइंड ट्रेनिंग कैम 158 जो की 6 अक्टूबर से 13 अक्टूबर तक यहां पर किया जा रहा है उसमें 15 विध्या लेके 600 एंसीसी केड़ेट्स जिसमें से राउंड 350 बॉइस केड़ेट्स और 1500 गर्ल केड़ेट्स जो है इसमें इस से तारीक है लखीमपूर खीरी में ढखिया मदन गाओं में कच्छी दिवार गिरने से महिला गंभी रूप से घायल हो गई पांच दिन से हो रही लगातार बारे से दिवार गिर गई आपको बता दी कि महिला को अस्पताल में भरती कराए गया वही महिला की हालत नाजग बनी हुई है दिवाल गिर गई यहां पर असनान कर रही थी हमारी भाई तो दिवाल गिरने से दब गई तो हाथ और सिर में चोट आई है पैर में चोट आई है कानपूर के फूल बाग में वालमी की जैन्ती कारिटरम में RSSS प्रमुक मोहन भागवत ने शिरकत की वालमी की समाज को साधते हुए उन्होंने 2024 की नीव रखी साथ ही कहा कि हिंदू समाज को वालमी की समाज पर गर्व करना चाहिए क्योंकि भगवान राम को हिंदू समाज से परचित कराने वाले भगवान वालमी की थे और इस कारिक्रम मिस्रुक्षा विवस्था के चलते पुलिस प्रशासन अलर्ट मोट पर दिखी गाजीपुर में योग और आयूर्वेट जो हमारी आधिकाल से भारती परमपरा का एक अंग रहा है लेकिन आज लोग योग और आयूर्वेट को अलग कर रहे हैं वहीं कोरोना वाइरस ने हमारी हजारों साल पूराने योग परमपरा को एक बार फिर से जीवित करने का काम किया आपको बता दें कि पतांजली विश्विद्याले की योग विज्ञान और कुल असुष्यासन एवं बिभागा अध्यक्ष दर्शन सास्त्र साध्वी देव प्रिया जी ने आज जनपद में आयोजित एक काल्टरम योग अस्वास में मुख हती थी कि भूमिका में आई थी जहां पर उन्होंने मीडिया से बाचीत करते हुए योग के माहत्व को समझाया कोरोनिरी बनाई यद्यपी भारत में उसका काफी बबाल हुआ उस समय कि हम इसको मेडिशन नहीं कह सकते हैं लेकिन जर्मनी की जब एक बड़ी पत्रिका में मुख्य प्रिस्ट के ऊपर इतना बड़ा उसका फोटो आयर उन्होंने जब उसको मेडिशन मान लिया उसके बा खबर देवरिया से है जहां पूलिस अधिक्षक के नेतरूत में चलाय जा रहा है अपराध और अपराधियों पनियंतरण अभियान के तहट जनपद इसतर पर सक्री गिरोह पर उपजिला अधिकारी के निर्देशन में कारवाई करते हुए कुक्यात अपराधी बृधी च करने के निर्देश जारी किये हैं देवरिया को नियूट किया गया है उक्त अभियूट के विरुद जनपद के थाना मईल में दूसरों की जमीन पर कबजा करने रंगदारी मांगने ना देने पर जानलेवा हमला करने जैसे गंभीर अपराध कुल दस अभियोग पंजिक्रत है और आया में नगला बीजा गाउं में एक बीवाहिता ने फांसी लगा लिया आपको बता दें कि यूटि के पिता ने बताया कि अपनी बेटी की शादी जो दो साल पहले की थी आज मेरी बेटी फांसी के फंदे से जूल गए जिसकी सूचना पर हम लोग ससुराल पहुचे पिता ने ससुराल पर आरोप लगाया है कि मेरी बेटी को मार डाला वहीं सूचना पाकर पहुची पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पोस्माटम के लिए भेज दिया और पुलिस आगे की जाच में जुट गए अभार से आए, बिधोना गई जाए, मामा को लेके, मामा चले गए, अपने होगा, हमाए गर पर है, काना पीना खाया, लैटीन है, हमद्ची उमेट लेके हैं नेट ये बाहर वो अंदर चले गए, कौन? मेरी बीवी दिभ्या दिभ्या तो निकवारी बंद कर लिए अंदर लेट हुई आपकी लड़की क्या नावाई लड़की का दिभ्या कहा हुई ती साधी या पठना गाँ नंगला बेजा पठना ठाना अरवा कोटिना कैसे क्या आद्सा हुई बच्ची का अरे बच्चा चुटाए लोगा रोई मिनने लड़ाई इनकी भई यहां थोड़ों नहीं करो जाए अब साधी होई थी अब है साथ का दो साले महीं है खबर अलीगड से है जहां दो पक्षों में चल रहे परिवारिक बिवात को लेकर जगड़ा इतना बढ़ा की एक पक्ष ने फाइरिंग कर दी जिसमें बच्चा गोली लगने के चलते घायल हो गया वहीं घटना की सूचना पर पहुची पुलिस ने मामले कोशान कराते हु को मलखान सिंग जिला स्पिताल में इलाज के लिए भरती कराया साथी फाइरिंग के आरोपी दो लोगों को गिरफतार कर पुलिस आगे की जाच में जुट गई कर दो टूर को ए गहर पर अपरसेंट गोली मारुदें आज पोली मारी गहाल है यह तीन फायर उनों दो अंधर चल brush में आगि थे पाप, बेटी बेटा, बाप को गोली मारी थी, बच्चे पो गोली लगी है और इतनी देर में बूले लगी है। देखा तो गोली चल लिए घर में घर में घुसके गोली मार कर आई हैं धमकी दे रहे थी कही दिन से जो मेरे घर के बीच में बोलेगा मैं उसे गोली मार दूँगा मनी गुपता हमारी चचिया ससुर के लड़की हैं आयोध्या में मीरापूर बुलंदी राजगाट में लव मेरेज शादी होने के दस दिन बाद ससुराल वालों ने दहेज की मांग रग दी दहेज ना मिलने पर विवाहिता को घर से बेघर कर दिया तो वहीं दूसरी और पती ने जहर खा कर आत्महत्या करने की कोशिश की आपको बता दें कि पीडि पत्नी का आरोप है कि मेरे ससुराल वाले दहेज की मांग करने लगे और दवाओ बनाने लगे पती बोला कि चलो बाहर लेका चले तो लोग भोली कि नहीं कहीं जाना नहीं है तुम लोग को जब अचास्ति खेट पर रखी थी हमसे दिन भर काम कुरुआती थी किसी भी तरह से नहीं हमने जान वचा कर अब मिरान ने भागा भी रहाँ से नहीं सुबाब ने मम्मी के पा नहीं है ले जाने के लिए उन लोग बोल रहे हैं अगर उसको लेकर आओगे तो तुमकर उप्रे देखल कर गएंगे तुमकर को जल भराव की समस्या का सामना करना पड़ रहा है वहीं सडकों पर भरे पानी की वज़ा से शेहर में गंदगी का आमबार भी साफ देखने को मिल रहा है जिस पर नगर निगम की अधिकारी कुछ भी कहने से बच रहे हैं भारी बारिस की वज़ा से जिलाधिकारी के निर्देश पर अगामी दो दिन के लिए कख्षा एक से कख्षा 12 तक के सभी स्कूलों में अवकाश गोशित कर दिया गया है तो वहीं बारिस की वज़ा से किसानों की हजारों भिगहा फसल भी जल्मगन हो गई है आज के समय में अलीगवा महानगर के इंदर जल बराव कि एक ऐसी समर्श्या हुवई है जिसके बारे में सूरज को दीपक दिखाने जैसी बात हो वही है क्योंकि रोड़जी बारश अभी तो फिलाल अभी आप देने तुछ दिनों पहले भी देखा कि तेज बारश की चंकला रही आज दो दिन से लगाता बारश हो रही है उसके बाद में पूरा अलिवर जल्मक्ष है आप मेरे पीछे दे सकते हैं तमाम जाड़िया बंद है जंता परेशान है आम जरूरत की चीनियों को लेने के लिए भरे हुए पानी में आना पर रहा है नतीजा यह है कि लोगों के दिल में एक भैव्याप्त हो गया है यदि हम गोंडा में ब्लॉक इटिया थोक बाड से तबाही आ गई है पिछले दस दिन से लोग डर के साए में जीने को मजबूर है बाड की तबाही थबने का नाम नहीं ले रही है आपको बता दें कि वेश्यू ही नदी जम कर टांडों मचा रही है सैक्डों घरों में पानी भरा ह कई लोग पलाइन करने को मजबूर है सरकार ऐसे लोगों की कोई मदद नहीं कर रही है प्रसासन की तरफ से कोई आप लोगों के पास पहुचा जानने के लिए कुछ मदद के लिए कोई नहीं पहुचा नहीं पहुचा नहीं पहुचा नहीं पहुचा नहीं पहुचा नहीं तो बहुत सारी हो रही है क्यों है यहां डिखने आदर्गारी भी नहीं, कोई अधिकारी भी नहीं, कोई आथ तक अधिक जाए वी नहीं, कईसे हो, क्या हुआ है? बैराजो वा पहाडों से छोड़े गए पानी गोंडा से लगभग 22 किलोमीटर की दूरी पर ये इटिया थोग छेतर में तेलियानी कानून गाउं के गरामसभा में खड़े हैं ये प्राइम टीबी की टीम आज आकर यहां पहुची है आज हम आपको यहां की सच्चाई दिखाएंगे कि परसासन जो ताल ठोक रही है क्या सत्यता है और क्या यहां की जनता बया कर रही है आप देख सकते हैं तस्बीरों में कि इधर ये धान की फसले बिल्कुल डूबी और लोग बच्चे को देखो इस तरह से उसकूली बच्चे हैं आने जाने को इसी पानी में मजबूर हैं तमाम ऐसे जहरीली जीव जनत पानी में आते जाते रहते हैं इनके जीव का खत्रा समस्या बना रहता है अभी हम आपको आगे भी ले चलेंगे गाउं में वहां भी बात करेंगे और क्या सच्चाई है उसको दिखाएंगे परले लीला यहां आप यह भी देखेंगे कि कुछ घर इस तरह से थे जो छोड़ करके अलग पलायन कर चुके हैं हमारे साथ यह मवजूद हैं कि इनसे हम चर्चा करेंगे बात चीत करेंगे कि इनकी क्या समस्याए ह क्या नाम है वाई साभ आशा रहने वाले आ अच्छा है और ग्रूब गया है अपका उसमें डूब गया से इधा पानी बठतन सर्टन सबस्में डूब गया है कि रए रह रह रहे हैं कौन सा मिकान है आपका नंसा मिकान बिखाए ज़रा यह सामने वाला आप ठीक देख सकते हैं कैमरे में वीडियो में देख सकते हैं कि सामने इस घर के वैक्ति हमारे पास मौझूद हैं और यह अपना वहां से जो भी सामगिरी था अपना परिवार था वो लेकर यहां से प्लायन कर चुके हैं पानी की यह बिनास लीला जितना बत नहीं सकते हैं लेकिन का दर्द इनका दुख देखने से खुद अपने आप को बहुत कष्ट महसूस होता है साथ साथ में यह भी कह रहे हैं लोग कि यहां कोई सासन कोई प्रसासन या कोई करमचारी या स्वास्त महाकमे की टीम यहां अभी तक नहीं आई है यह बड़ा इसे हैं प्रसासन को ध्यान देना चाहिए इनकी जो समस्याइं है जो दुख है उसमें से जो सायोग करना चाहिए उत्यप्रदेश की खबरों में इतना ही देज़ुन्या की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए प्रायम टीवी आप देख रहे हैं प्रायम टीवी सच साहस सरोकार